चित्रकूट जन्पत के जिलास बताल में सड़क हाथसा में एक घायल महिला को डाक्टर द्वारा गरत इंजेक्शन लगा देने की वज़े से उसकी मौत होने से हड़कम मच गया है मामला चित्रकूट के जिलास बताल का है जहां रहपूरा ताना चित्रके बरहट गाउं की रहने वाली सुधा नाम की महिला खेट से लोटते वक्त रास्ते में एक बाइक सवार यूवक ने उसे टक्कर मार दी थी जिससे उसके हाथ पर गंभीर चोटा गई थी जिसे इलाज क महिला की हालत विगड़ गई और कुछी मिन्टों बाद महिला ने दम तोड़ दिया जिस्ते परजनों में कोहराम मच गया है जिसके बाद में तक महिला के पज़र डाक्टरों पर लापरवाही का अरूप लगाते हुए महिला को गलत इंजक्शन लगाने का गंभीर किलाब कारवाही करने की मांग को लेकर अस्पताल में जमकर हंगामा काटने लगे जिसकी सुचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस अधिकारियों ने पेड़ित परजनों को समझा बुजा कर सांथ कराया है और और अरूपी डाक्टर के किलाब तहरीर मिलने पर मामले की कराकर कारवाही करने की बात के है वहीं इस मामले में अपर पुलिस अभिक्षक का कैना है कि परजनों से कहा गया है कि वह पहले पोस्ट मार्टम करा ले और जो भी डाक्टर के खिलाब तह्य dépendना चाहते हैं उस पर मामले की जाचकर आगे विदिक कारवाही की जाएगी प्रम बरहट के रहने वाले हैं वहां तुझे बाइक से एक्सिडेंट हुआ उनके हाथ में चोट आये हाथ फिचर हो गया है लेकर के हम सोनीपूर अस्पताल आये सोनीपूर अस्पताल में सामके दावा दिया गये था ठीक था मारीज इसके बाद सुभे थोड़ा चाय वाई इसके बाद जो हैं डाक सावाई इंजेक्शन उन्होंने दिया और इंजेक्शन देने के बाद दो मिनट में खतम हो गया मादेश डाक्टर रवीन सर्के थे अच्छा तो जिला स्पताल लाई थी यहां पर क्या हुआ कैसे फिरोंगा खतम होई यहां पर ठीक थी पट्टी बर चड़ी हाज जो टूटा था अब फिर अभी जो सूजी लगी थी वो सूजी में कमी थी जो भी हो तो सूजी लगने कितने दिरवाद खतम होई नर्ष बा परक्रण है जिसमें एक महिला कल एक्सिडेंट में घाया लोगे यहां इलाज करा रही थी आज परिजनों ने आरोप लगाया है कि उनका इलाज के दौरान जो है किसी इंजेक्शन के लगाने के परश्याद जो है उनके मिर्ति हो गई जिस संदर में उन्हें कहा गया है कि कोश्मार्टम आज की कारवाई करा करके और जो लिक के देना चाहते हैं उसके आधार पर आगे विधिक कारवाई सुनेश्यक्त की